Welcome to exam Vivechna. तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, अब आपके पंचायत सहायक की एग्ज़ाम डेट घोषित कर दी गई है। इसी के साथ आपने अपने डिस्ट्रिक्ट के अकॉर्डिंग अपने सेंटर भी देख लिए होंगे, कहाँ कहाँ पर आपको सेंटर उपलब्ध करवाए जाएँगे। इसी के साथ यहाँ पर बोर्ड जो एचपीयू है, इसने इसका सिलेबस भी जारी कर दिया है। तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊँगा कि जो पंचायत सहायक का सिलेबस क्या रहेगा, कहाँ कहाँ से कितने क्वेश्चन पूछे जाएँगे और कितने इसके पार्ट्स होंगे और इसका स्टैंडर्ड भी आपके साथ शेयर करूँगा। तो चलिए बात करते हैं। तो जो सबसे पहले आपको याद रखना है कि इसका जो टोटल मार्क्स रहेंगे तो ये रहेंगे 80 मार्क्स 85 मार्क्स के, ठीक है। पचासी नंबर का आपसे प्रश्न पत्र पूछा जाएगा। इसमें जो आपसे पूछा जाएगा इंग्लिश का, तो ये पूछा जाएगा 20 क्वेश्चन पूछे जाएँगे इंग्लिश के, ठीक है ना। उसके पश्चात जो उसके नंबर होंगे 20 ही होंगे, एक क्वेश्चन के एक नंबर होंगे। उसके पश्चात जो सामान्य हिंदी आएगी, इसमें भी आपसे 20 क्वेश्चन पूछे जाएँगे और इसके भी 20 ही नंबर होंगे। और ये दोनों इंग्लिश और हिंदी, इंग्लिश जो आपकी रहेगी ये रहेगी प्लस टू लेवल की, और जो हिंदी रहेगी ये रहेगी टेंथ लेवल की। सामान्य हिंदी होगी, ग्रामर के क्वेश्चन पूछे जाएँगे, इतना ही बनेगा इसमें। इसके पश्चात जो मैथ्स के क्वेश्चन पूछे जाएँगे तो उनकी संख्या भी बीस ही होगी और उसके जो मार्क्स बनेंगे तो वो भी बीस ही आएँगे। और ये जो मैथ्स होगा तो ये भी होगा आपका टेंथ लेवल का। तो याद रखिए, इंग्लिश होगी प्लस टू लेवल की और जो हिंदी और मैथमेटिक्स होगी ये आपके टेंथ टेंथ लेवल की होगी। इसके पश्चात जो चौथा पार्ट रहेगा तो वो रहेगा आपका जनरल नॉलेज का। इसमें 25 क्वेश्चन पूछे जाएँगे और उनके नंबर भी 25 ही होंगे। इसमें आपको जो एच पी जी के का पूछा जाएगा, इंडिया जी के के क्वेश्चन पूछे जाएँगे, जनरल साइंस के क्वेश्चन पूछे जाएँगे, इसी के साथ सोशल साइंस के क्वेश्चन पूछे जाएँगे, करंट अफेयर के क्वेश्चन भी पूछे जाएँगे। इसका आपको विशेष ध्यान रखना है। सबसे ज़्यादा वेटेज आपको जीके में देनी है, क्योंकि 25 क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका ये अदा कर सकते हैं आपकी परीक्षा को क्रैक करने के लिए। इसी के साथ पश्चात जो आपका रहेगा आगे, जितने भी बच्चे इसको रिटन टेस्ट को क्वालिफाई करेंगे तो उनका होगा स्किल टेस्ट, अर्थात टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा।
इसके जो
जो टाइपिंग टेस्ट की स्पीड रहेगी तो वो इंग्लिश में रहेगी तीस वर्ड पर मिनट। तो उसके पश्चात जो हिंदी की रहेगी तो ये रहेगी पच्चीस वर्ड्स पर मिनट, अर्थात यहाँ पर जो तीस डब्ल्यू पी एम होगा इसका जो थर्टी वर्ड पर मिनट होगा, और हिंदी में जो पच्चीस डब्ल्यू पी एम होगा तो पच्चीस वर्ड पर मिनट होगा। इसी के साथ वर्ड इत्यादि की आपको थोड़ी पूरी नॉलेज भी होनी चाहिए। तो ये सब इससे पाठ्यक्रम से संबंधित होगा, सिलेबस से संबंधित होगा। तो आगे जो महत्वपूर्ण पार्ट रहता है तो वो रहता है आपको कौन-कौन सी बुक्स प्रेफर करनी चाहिए। तो सबसे पहले तो आपको बता दूँ, आजकल बाज़ार में बहुत सी ऐसी बुक मिल रही हैं जिसमें आपको सारा सिलेबस कंप्लीट एक ही बुक में मिल जाता है, अर्थात एक पैकेज दिया जाता है आपको। तो मेरे अकॉर्डिंग आपको वो बुक्स नहीं पढ़नी चाहिए, क्योंकि वो आपके एग्ज़ाम को क्रैक करने के अकॉर्डिंग से सही नहीं होती है। उसमें बहुत ही कम नॉलेज आपको दिया जाता है जो कि आपके एग्ज़ाम के अकॉर्डिंग बहुत कम महत्वपूर्ण होता है। इसलिए अगर आपने तैयारी करनी है, आप इसको क्रैक करने की, पेपर को क्रैक करने के लिए तो आपको इंग्लिश ग्रामर की एक अच्छी सी बुक लेनी है। उसमें आपका एच जी पब्लिकेशन भी हो सकता है, अरिहंत भी हो सकता है, लूसेंट भी हो सकता है, कोई भी आपको जो अच्छा लगता है तो उसके अकॉर्डिंग आपको एक बुक ले लेनी है। उसके पश्चात जो हिंदी ग्रामर के लिए है, इसके लिए भी आपको एक सामान्य हिंदी की कोई भी बुक ले लेनी है, जैसे एच जी पब्लिकेशन बोल दूँ, अरिहंत बोल दूँ, लूसेंट बोल दूँ, कोई भी आपको अच्छा लगता है बुक सेलर के पास जाइए, वहाँ पर इसके अकॉर्डिंग बुक्स देखिए। मैथ के लिए भी आपको एक बुक बुक सेलर के पास मिल जाएगी, जिसमें आपको टेंथ लेवल का मैथ दिया जाएगा। तो यहाँ पर जो मेन बात रहती है जनरल नॉलेज के लिए, तो उसको, उसके लिए लेनी है आपको अरिहंत या लूसेंट में एक एच पी जी के की और इंडिया जी के की बुक। हो सके तो एच पी जी के के लिए आपको प्रेफर करना है आकाश दर्पण, काफ़ी अच्छी बुक है इनकी ये। तो इस हिसाब से आपको तैयारी करनी चाहिए। अलग-अलग बुक लेंगे आप तो उसमें आपको ज़्यादा फ़ायदा रहेगा, क्योंकि ज़्यादा नॉलेज मिलता है तो ज़्यादा फ़ायदा रहता है। अगर एक कंबाइंड बुक लेंगे तो उसमें आपको उतना वाइड जी के नहीं मिलेगा, सीमित ही आपका नॉलेज रहेगा। तो इसके पश्चात जो करंट अफेयर के लिए यहाँ से बनता है कि आपको करंट अफेयर कहाँ से पढ़ना है, तो मेरे अकॉर्डिंग अब आपको परीक्षा के लिए कम ही टाइम बचा है, इसके लिए आपको यूट्यूब का सहारा लेना चाहिए। यूट्यूब में सर्च करिए last one year questions of current affair, इस तरह के आपको वीडियोस मिल जाएंगे, उसमें आपको कंप्लीट syllabus कवर करवाया जाएगा। तो ठीक है दोस्तों, ये थे मेरे कुछ दिशा निर्देश। अगर आपको अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। तो ठीक है, यहाँ पर अपनी वीडियो को समाप्त कर लेते हैं। आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहे तो इसका बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ, अगर आपको कुछ डाउट रहते हैं तो कमेंट में कमेंट अवश्य कीजिएगा, आपके कमेंट का समाधान अवश्य किया जाएगा। तो ठीक है, यहाँ पर वीडियो का अंत कर लेते हैं। धन्यवाद।